आज हमने पढ़ना है ppsc Lecturer का चौथा लेक्चर और आज हम पढ़ेंगे मोशन इन वन डायमेंशनल। तो आपको मैंने असाइनमेंट दी है तो उसमें कोई इश्यू तो नहीं है?
सर।
क्या?
नो सर, कोई इशू नहीं है।
चलें ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे मोशन इन वन डायमेंशन। पहली डेफिनेशन है Kinematics. तो it is a branch of physics which we study motion of the body only. यहाँ पर हम ये नहीं स्टडी करते कि मोशन क्यों हो रही है, हम जस्ट ये स्टडी करते हैं कि मोशन हो रही है, तो जब मोशन होगी तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को हमने यहाँ पे स्टडी करना है। Here we will not the here we will not study the factors or causes that move the body. Hence in kinematics we do not study about force. तो Kinematics में फोर्स के बारे में स्टडी नहीं करते, क्योंकि फिजिक्स में जो भी कोई कोई चीज़ मूव करवाने वाली है तो उसका नाम क्या? फोर्स। फोर्स की क्या डेफिनेशन है?
द पुश आर पुल्ड, किसी चीज को खींचने या धकेलने के लिए जो आप एनर्जी लगाते हैं उसी चीज को फोर्स का नाम दिएगा। इसकी प्रॉपर डिफाइन तो नहीं है कहीं भी देखी मैंने।
हाँ जी, जो फोर्स है या ये वेलोसिटी को बढ़ाती है या वेलोसिटी को बढ़ाने की कोशिश करती है, तो या वेलोसिटी कम करती है या वेलोसिटी कम करने की कोशिश करती है।
हाँ जी, पुश करिए। हम्म। कोशिश करते हैं।
तो किस में हम फिर फोर्स के बारे में पढ़ते हैं?
डायनामिक में।
dynamics में। तो Kinematics ज़्यादा अच्छी है या dynamics ज़्यादा अच्छी है फिर?
डायनामिक, जिसमें हम काज भी बताते हैं किस वजह से मोशन हो रही है, किस वजह से नहीं।
क्यों? हाँ जी, काज भी बताते हैं और इफेक्ट भी बताते हैं, लेकिन यहाँ पर जस्ट हम इफेक्ट पढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब है का जी,
इफेक्ट भी बताते हैं, का जिक्र करते हैं बस। हाँ जी, हाँ जी, सही बता रहे हैं।
इसलिए Kinematics में हम क्या पढ़ेंगे? डिस्टेंस, स्पीड, डिस्प्लेसमेंट, ये चीज़ें हम स्टडी करेंगे। फिर नेक्स्ट है translatory motion की types.
जी।
A body can move either straight line or curvilinear path. Straight line के दो मीनिंग्स हैं, या straight line कह लें या curvilinear पाथ।
सीधी लाइन या एक सर्कल।
इन इन दोनों की जो मोशन को हम क्या कहते हैं? Translatory motion.
ट्रांसलेशन।
और ट्रांस straight line का दूसरा मीनिंग क्या है? Rectilinear motion. तो आपसे rectilinear motion भी पूछ सकते हैं या straight line motion, तो दोनों का मीनिंग सेम है। तो it is a that translating motion on a straight line path is called rectilinear motion या straight line motion. अब वो पाथ हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है और वो पाथ वर्टिकली भी हो सकता है। इसका मतलब है straight line motion या rectilinear motion क्या है? वन डायमेंशनल मोशन है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक एक्सिस ही इन्वॉल्व होता है।
जी
अगर हम हॉरिजॉन्टल मूव करते हैं तो एक्स एक्सिस इन्वॉल्व होगा, अगर वर्टिकली मूव करें तो वाई एक्सिस इन्वॉल्व होगा।
बाय।
इसकी एग्जांपल है, ये इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो ये इंटरव्यू के लिहाज से भी आपने इन चीज़ों को तैयार करना है। For example, a car is moving on a straight road, a ball thrown vertically. ये एग्जांपल्स बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं कि जब आपसे वो पूछेंगे rectilinear motion क्या होती है, तो अगर आप जस्ट डेफिनेशन सुना दें तो एक बंदा डेफिनेशन सुनाता है और एक बंदा डेफिनेशन के साथ एग्जांपल भी बताता है, तो फिर ज़ाहिर है वो ज़्यादा इंप्रेस किससे होंगे, एग्जाम्पल देने वालों के साथ। तो यहाँ पर एक ये भी होता है कि जब आप आंसर देते हैं वो आपसे ना रट्टा एक्सपेक्ट नहीं करते हैं इंटरव्यू वाले, वो आपके पास नॉलेज देखना चाहते हैं कि आपके पास नॉलेज कितना है। तो इसलिए जो भी आपने आंसर देना है इंटरव्यू में, आपको प्रॉपर आपने आंसर देना है, और और जब आपने आंसर देना है तो थोड़ा बहुत उसको एक्सप्लेन भी करना है, लेकिन इस बात का भी ध्यान रखना है कि आपने इतना एक्सप्लेन नहीं करना कि वो क्वेश्चन वहाँ से निकालता चला जाए और फिर आपको वो मुश्किल दरपेश आ जाए। तो बड़ा ही रिस्ट्रिक्टेड रहा कि, कि बड़ा कंसाइजली उसको एक्सप्लेन करना ताकि वो आपसे कोई मजीद क्वेश्चन भी उसमें से ना निकाल सके और आपका जो इंप्रेशन है वो भी वहाँ पर अच्छा हो सके। इससे जब आप rectilinear motion की डेफिनेशन सुनाएंगे, साथ में एग्जांपल्स दे देंगे तो वो एनफ होगा। दूसरा curvilinear motion, the translatory motion of a body on a curvilinear path या curved path is called curvilinear motion. इसका दूसरा नाम क्या है, circular motion. अब देखिए circular motion में क्या बॉडी की काइनेटिक एनर्जी कभी जीरो होती है, या अगर जीरो होती है तो कहाँ पर जीरो होती है? और circular motion वन डायमेंशन होती है, टू होती है या three होती है? और circular motion कितनी टाइप्स की होती है?
मेरे ख्याल में काइनेटिक एनर्जी तो मोशन की वजह से होती है। अगर मोशन होगी तो काइनेटिक एनर्जी होगी, वरना नहीं होगी। ऐसे ही।
जी, तो circular motion में क्या काइनेटिक एनर्जी जीरो होती है? काइनेटिक एनर्जी या potential energy?
अगर कांस्टेंट, अगर potential energy यहाँ पे नहीं होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी जो कि मोशन की वजह से होगी। वो जैसे जैसे मूव करेगी, हो सकता है ये सर्कल की वजह से क्लोज पाथ में बोलती है ना, जैसे वर्क जीरो होता है, हो सकता है मे बी काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो। इसका कोई आइडिया नहीं है।
काइनेटिक एनर्जी होती क्या?
मॉलिक्यूल्स की मोशन की वजह से होती है।
मॉलिक्यूल्स के मोशन,
हाँ जी।
तो अगर हम मोशन करें,
या एटम की मोशन बोले या किसी भी चीज की मोशन बोले, यानी कि कोई भी मॉलिक्यूल या एटम जो है वो जब वाइब्रेट करते हैं, मूव।
नहीं, मॉलिक्यूलर मोशन पे अगर आप वो बात करेंगे ना तो वहां पर तो ये अप्लाई नहीं होता, क्योंकि ये मैक्रोस्कोपी के लिए है, माइक्रोस्कोपी के लिए नहीं है।
हाँ जी।
तो इसलिए यहाँ पर आप एटम्स वगैरह की बात नहीं कर सकते, क्योंकि उनकी मोशन मैक्रोस्कोपी क्या होती है?
फिर किसी के माइक्रो या मैक्रो?
मैक्रो।
मैक्रो बड़े।
ये जो काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला है ना, तो ये क्लासिकल मैकेनिक्स का है, तो यानी कि ये मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई होता है, यानी हम हमारे लिए अप्लाई होता है।
हम्म।
देखें इस तरह आप जब इसको मूव करवा, अच्छा potential energy क्या होती है?
जो पोजीशन की वजह से होती है।
अच्छा मैं आपको एग्जांपल लेता हूँ, मैं बैठा हूँ पहाड़ पे और मेरे सामने बुक पड़ी हुई है, तो और आप ज़मीन पे ब- खड़े हैं, तो मैं कहता हूँ इस बुक की जो potential energy वो ज़ीरो है, और आप कहते हैं नहीं इस बुक की potential energy वो ज़ीरो नहीं है, तो मैं ठीक हूँ।
हम्म। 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 देखिए रेफरेंस पॉइंट डिफरेंट है। रेफरेंस पॉइंट डिफरेंट है।
सिर्फ
आप अपनी जगह पे ठीक है, मैं अपनी जगह पे ठीक हूँ।
चले। और gravitational potential energy क्या होती है?
वो जब हाइट पे जाएंगे डिक्रीज हो जाएगी।
नहीं, वो क्या होती है gravitational potential energy?
Gravitation potential energy वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है जो जमीन की होती है, उसी चीज को बोलते हैं कि जमीन जो है फोर्स होती है ना, उसे खींचने की जो एनर्जी होती है, हाइट पे ले जाते हैं, फेंकते हैं उसे, जो उसे नीचे लेकर आती है, वो उसे ग्रेविटेशन potential energy बोलते हैं।
वो तो फोर्स होती है।
जैसे F is equal to G M M over R आता है थी, माइनस आता है।
अच्छा, potential energy और gravitational potential energy में क्या फर्क है?
हम्म। ग्रेविट ग्रेविटेशन जो एनर्जी होती है जस्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है, ऐसे ही।
हम्म।
और इसकी वैल्यू फिक्स होती है, जी जो है F is equal to M A G कर दें वो वाली। और जो force of gravitational potential energy है, जैसे जैसे आप किसी चीज को बुलंदी पे लेके जाते हैं potential energy इंक्रीज करना शुरू कर देती है।
Potential energy और ग्रेविटेशन पोटेंशियल, मुझे समझ नहीं आई आपकी बात की।
आप क्लियर कर दें, मेरी थोड़ी सी कंफ्यूजन है इसमें।
अच्छा, इलास्टिक potential energy क्या होती है?
इलास्टिक जो स्प्रिंग में पाई जाती है, जैसा कि हमारे पास एक तीर कमान होता है, उसे जो मतलब उसके स्ट्रेच करने वाली जो एनर्जी होती है उसे इलास्टिक बोलते हैं, जिसे वो अपनी वापस पोजीशन में आ जाए।
और Electrostatic potential energy?
Electrostatic potential energy वो होती है जो किसी भी इलेक्ट्रॉन में पाई जाती है, जैसे किसी एटम में पाई जाती है, जिसे बाउंड करती है।
ये किस वजह से होती है?
ये रेस्ट चार्जेस की वजह से होती है, जो उनके खुद की फोर्स होती है उस वजह से।
क्या होती है?
उनके खुद के चार्जेस की वजह से होती है। जैसा हमने बताया कि कोई पता नहीं इसके रीजन का तो मुझे।
नहीं, रीजन क्या है? अच्छा, absolute gravitational potential energy ये क्या होती है?
F is equal to minus G M M over R. Minus का
डेफिनेशन क्या है? कंसेप्ट क्या है इसका?
इसका नहीं है मेरे पास, नहीं मैंने डिफाइन देखी है वैसे, मैंने पढ़ी नहीं है।
या absolute potential energy क्या होती है?
वो फर्स्टली बताया तो है आपको कि absolute potential energy minus M C H होता है, P is equal to minus M C होता है।
अच्छा, नहीं, ये जो हम पढ़ते हैं ना potential energy, ये ही हमारी रियलिटी क्या होती है, gravitational potential energy होती है, ठीक है।
जब हम कहते हैं ना कि पोजीशन की वजह से जो एनर्जी होती है, फॉर एग्जांपल ये हमारी अर्थ है, तो अर्थ के ऊपर अगर एक बॉडी पड़ी है अर्थ के ऊपर, इसकी potential energy क्या होती है?
हम्म। हाँ जी, हाँ जी, साइड पे जाएंगे।
जीरो होती है, क्योंकि इसकी पोजीशन नहीं है।
हाँ जी, हाँ जी।
जैसे ये हाइट पे जाता है तो अब ये यहाँ पर आ गया, क्योंकि अब इसके पास हाइट आ गई है, तो हाइट की वजह से जो इसके पास एनर्जी होती है उसको आप gravitational potential energy भी कह सकती हैं या सिंपल potential energy भी कह सकती हैं।
Potential
तो potential energy का formula हमारे पास क्या होता है? P P E, वो फोर्स होती है, P E is equal to M G H.
F is equal to जी।
अब आपको याद आया होगा।
हम्म, मुझे पहले भी याद था।
तो ये formula किसके लिए एप्लीकेबल है जो आपने बता रही हैं? तो उसमें यू होता है, उसको हम potential energy को यू से रिप्रेजेंट करते हैं, minus
यू, हाँ जी, हाँ जी, minus minus G M over G.
M M होता है,
हाँ जी, छोटा एम बड़ा M over R.
R square होता है या आर होता है?
R R.
R होता है। तो ये formula किसके लिए एप्लीकेबल है? और फिर अगर ये formula जब हमारे पास है potential energy का एम जी एच, तो फिर हम ये हमने यूज क्यों किया है?
नहीं पता।
देखिए ये जो formula ना, ये फॉर उसके लिए एप्लीकेबल जिसके लिए जी की वैल्यू क्या होती है? कांस्टेंट होती है।
कांस्टेंट।
तो और जी की value for very small height के लिए कांस्टेंट होती है। तो जैसे जब आप अब ज़्यादा हाइट पे चले जाते हो तो जी की वैल्यू क्या हो जाती है? चेंज हो जाती है। तो इसलिए अगर आप बहुत ज़्यादा हाइट पे हैं तो फिर ये formula आप अप्लाई नहीं कर सकते। इंटरव्यू में बहुत ज़्यादा या वाइवा में या डेमो में जहाँ पर भी आप जाते हैं, ये इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा पूछती हैं कि फलाने फार्मूले की रेस्ट्रिक्शन क्या है, लिमिटेशन क्या है। तो आपको हर फार्मूले की लिमिटेशंस का भी पता होना चाहिए। तो ये formula जस्ट एप्लीकेबल है for constant of g, small g. तो ये हमारा हर जगह एप्लीकेबल है, ठीक है। तो इसको आप जहाँ जहाँ पे मर्जी अप्लाई कर सकती हैं, वो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर हमारा at the surface of earth है तो फिर हम इस आर की जगह पर क्या लिखेंगे? कैपिटल आर लिखेंगे। लेकिन अगर हम हाइट पे हैं तो फिर हम क्या लिखेंगे? स्मॉल are लिख सकते हैं, या फिर हम क्या लिख सकते हैं? आर प्लस एच।
प्लस एच।
तो आर प्लस एच किसके इक्वल होता है? स्मॉल are के। तो जब आप लिखते हैं ना स्मॉल are, उसका मतलब क्या होता है? आर प्लस एच, यानी कि ये जो स्मॉल are है ये कहाँ से डिस्टेंस है? सरफेस सेंटर ऑफ अर्थ से डिस्टेंस है, ठीक है। सेंटर ऑफ अर्थ से लेकर ये यहाँ से लेकर इतना डिस्टेंस हमारा कितना होता है? आर।
Ji R.
तो अगर आप हाइट पे गए हैं, यहाँ पर आ गए हैं, तो ये डिस्टेंस हमारा क्या बन जाएगा? एच बन जाएगा।
तो आर प्लस एच को आप क्या कह सकती हैं, सिंपल छोटा आर आप कह सकते हैं। तो अगर जब फार्मूला सिंपल आर लिखेंगे ना, छोटा आर, तो उसका मतलब ये भी आपसे पूछ सकते हैं कि डिस्टेंस हम कहाँ से लेते हैं, हमेशा सेंटर ऑफ अर्थ से लेते हैं। तो अगर हम सिर्फ आर कैपिटल आर लिखें तो वो फार्मूला क्या बन जाएगा, at the surface of earth. तो फिर यानी कि ये फार्मूला ऑलवेज एप्लीकेबल है और वो formula only for simplest cases के लिए जहाँ पर जी की वैल्यू हमारी क्या होती है, कांस्टेंट होती है।
कम होती है।
तो उसमें नहीं, कम नहीं होती, कांस्टेंट होती है।
हाइट कम होती है, हाइट हाइट कम होती है।
हाँ जी, हाइट कम होती है। तो यानी कि जो छोटी बुक्स के जो न्यूमेरिकल्स होते हैं वो फिर हम इसी से सॉल्व करते हैं एम जी एच से, क्योंकि ये हम वो बहुत ही स्मॉल हाइट की बात करते हैं, तो वहाँ पर ये काम ये यूज़ करना आसान होता है और ये यूज़ करना मुश्किल है, तो इसलिए फिर वो छोटी क्लासेस वो ये फार्मूला वो यूज़ करवाते हैं।
एम एच जी।
तो it means, और दूसरा जो मैंने आपको बताया अभी तक मैंने आपको जो बताया वो ये है कि potential energy या ग्रेविटेशन potential energy दोनों सेम चीज़ें हैं। जब आप बोलते हैं potential energy तो इन रियलिटी आप क्या बोल रहे होती हैं, ग्रेविटेशन potential energy ही बोलते हैं। तो यानी कि आपने जी को आप मिस कर देते हैं वो, तो सिंपल आप क्या बोल लेते हैं potential energy, लेकिन रियलिटी वो क्या होती है, ग्रेविटेशन potential energy ही होती है।
हम्म।
फिर है absolute potential energy. अब देखिए जो आप अभी आपने थोड़ी देर पहले बात की कि जब भी हम potential energy की बात करते हैं तो कोई ना कोई रेफरेंस लाजमी होना चाहिए, तो कि जहाँ से हम क्या कर सकते हैं उसको वो मैं ये कर सके। जैसे अभी मैंने एग्जांपल दी थी कि मैं पहाड़ पे बैठा हूँ, मेरे सामने बुक पड़ी है और आप ज़मीन पे बैठे हो, तो एट अ टाइम बुक के पास आपके रिस्पेक्ट से potential energy है, लेकिन मेरे रिस्पेक्ट से potential energy उसके पास नहीं है। तो it means potential energy को फिर मेजर करने का हमारे पास एक, एक सॉलिड रेफरेंस होना चाहिए, ताकि जिससे हम हर चीज़ को क्या कर सके, हर चीज़ की potential energy को हम वो मेजर कर सके और हमारे रिजल्ट क्या है सेम आए, ये ना हो कि आपका कोई और रिजल्ट है और मेरा कोई और रिजल्ट आए।
हम्म,
तो इसलिए फिर हमने साइंटिस्ट ने किया कि उन्होंने कहा कि हमने potential energy को हमने वो एक रेफरेंस बनाना है, तो वो फिर रेफरेंस हम क्या लेती हैं, इन्फिनिटी, क्योंकि आप जानते हैं कि इन्फिनिटी पे potential energy क्या होती है, जीरो होती है। तो जब आप चार्ज को किसी बॉडी को सरफेस ऑफ अर्थ से, ये सरफेस ऑफ अर्थ है, यहाँ से लेकर आप क्या करते हैं, इन्फिनिटी पे लेकर जाते हैं, तो ये यानी कि potential energy हमारे क्या होती है, दो पॉइंट्स के दरमियान होती है। ऐसे ही है ना, ये हमेशा किसके दरमियान होती है, दो पॉइंट्स के दरमियान होती है। तो एक पॉइंट हम क्या ले लेते हैं इन्फिनिटी पे, तो वहां पर जो potential energy वो क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। तो पीछे फिर एक पॉइंट बचता है, तो एक पॉइंट के फिर हम क्या यूज कर लेते हैं, सिंपल हम यू कर लेते हैं या फिर potential energy को हम यूज कर सकते हैं।
वो क्या होता है। हम्म,
तो अगर आपसे पूछें potential energy का रेफरेंस हम क्या लेते हैं, तो potential energy को हम रेफरेंस लेते हैं इन्फिनिटी से।
इन्फिनिटी में आप कैसे जाना है, अगेंस्ट द ग्रेविटी आपने लेके जाना है, क्योंकि तभी आपने क्या करना है, वर्क करना है। तो ग्रेविटी नीचे की तरफ एक्ट कर रही है, तो आपने क्या करना है, जो भी बॉडी है उसको आपने अगेंस्ट द ग्रेविटी मूव करवाना है। जब आप अगेंस्ट द ग्रेविटी मूव करवाएंगे तो आप वर्क डन करेंगे, तो वो वर्क डन बॉडी में क्या हो जाएगा, potential energy की सूरत में स्टोर हो जाएगा या ग्रेविटेशन potential energy की सूरत में स्टोर हो जाएगा। तो जैसे ही आप उस बॉडी को छोड़ेंगे वो बॉडी क्या करेगी कि वो जो आपके उसको वो वर्क की फॉर्म में उसको ग्रेविटेशन potential energy दी होती है, वो फिर क्या करेगा, उसको इस्तेमाल करके वो फिर नीचे की तरफ आना शुरू कर देगा। तो absolute potential energy के जहाँ पर लफ्ज़ होगा ना, इसका मतलब वहाँ पर जो हमारा रेफरेंस पॉइंट है या दूसरा पॉइंट है वो हम कहाँ पे उन वो हमने कौन सा लिया है, इन्फिनिटी पे लिया है। तो जब भी एब्सोल्यूट का वर्ड आ जाए तो आपके फौरन माइंड में आना चाहिए कि हमारा जो रेफरेंस पॉइंट है या दूसरा पॉइंट है वो हमारा इनफाइनाइट है, इन्फिनिटी पे है। फिर दूसरी बात है कि हाँ,
फर्स्ट कहाँ पर है? फर्स्ट कहाँ पर है फिर?
फर्स्ट हमारा ग्रेविटेशन फील्ड के अंदर, तो मतलब ये एक पॉइंट है और ये पॉइंट है।
और इसकी ग्रेविटेशन potential energy की डिफाइन।
आपने इन्फिनिटी और यहाँ के दरमियान आपने ना वर्क डन मालूम करना है कि आपने बताना है कि इस पॉइंट, क्योंकि ना जो potential energy है ये पॉइंट की होती है, पॉइंट की प्रॉपर्टी होती है। ये नहीं होता कि इस सारा जो फील्ड है, फॉर एग्जांपल ये ग्रेविटेशनल फील्ड है, तो ज़ाहिर है हर जगह पर potential energy सेम तो नहीं ना होगी।
जी बिल्कुल।
तो हमने पॉइंट का देखना, जैसे आप इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का आप देखते थे तो वो हर जगह सेम नहीं होता। हम क्या करते थे, हर एक पॉइंट पर टेस्ट चार्ज को रखते थे, तो जहाँ पर हमें ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मिलती तो हम बोलते थे इस पॉइंट पर इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ज़्यादा है। तो अगर हम इस यहाँ पर बॉडी को लेके जाते तो हमें ज़्यादा वर्क डन करना पड़ता, फिर हम बोलते हैं यहाँ पे ग्रेविटेशन potential energy ज़्यादा है। अगर हम यहाँ पर लेके जाते तो हम बोलते हैं कि हमें कम वर्क डन करना पड़ेगा क्योंकि वो सरफेस ऑफ अर्थ से दूर हो गया है। तो फिर हम बोलेंगे इसकी जो ग्रेविटेशन, इसकी जो इलेक्ट्रिक वो, वो इंटेंसिटी है, ग्रेविटेशन फील्ड की इंटेंसिटी है, वो क्या हो गई है, वीक हो गई है। तो जितना potential energy का मतलब इन रियलिटी क्या होता है, वो वर्क डन होता है जो आप अगेंस्ट द ग्रेविटी करते हैं। तो जब आप against the gravity work done करती हैं तो वो जो आप एनर्जी लगा रहे होती हैं, लॉ ऑफ कंजर्वेशन एनर्जी के मुताबिक वो एनर्जी क्या होती है, उस बॉडी के अंदर ग्रेविटेशन potential energy की सूरत में स्टोर हो जाती है।
gravity करते हैं।
तो जैसे ही आप उसको आज़ाद आना छोड़ेंगे तो वो उस एनर्जी को इस्तेमाल करके फिर वो मूव करना शुरू कर देगा। तो यहाँ पर हम हाइट की बात कर रहे हैं ना, potential energy या ग्रेविटेशन potential energy, लेकिन जब हम इलेक्ट्रोस्टैटिक potential energy की बात करते हैं ना, तब हम बोलेंगे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक potential energy किस वजह से वो अराइज होती है, इंटरेक्शन की वजह से। किसके इंटरेक्शन का, इलेक्ट्रॉन का न्यूक्लियस के साथ जो इंटरेक्शन होता है उस वजह से हमारे पास इलेक्ट्रोस्टैटिक potential energy अराइज होती है।
हाँ जी।
तो चार्जेस की दुनिया में potential energy के बजाय वहाँ पर हाइट तो है नहीं है, वहाँ पर भी क्या होता है, हमारा इंटरेक्शन होता है, चार्जेस का आपस में इंटरेक्शन होता है। तो चार्जेस की इंटरेक्शन की वजह से फिर जो एनर्जी होती है उसको हम फिर क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक Potential energy.
इलेक्ट्रोस्टैटिक।
और आइडियल गैस की potential energy कितनी होती है?
जीरो।
जीरो। क्यों? क्योंकि हमने एक अप्रोक्सीमेशन यूज करते हैं कि मॉलिक्यूल्स बहुत स्मॉल हैं और पॉइंट पॉइंट मैसेज हैं, पॉइंट ऑब्जेक्ट्स हैं, और उनके दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, जीरो है।
सवाल है पॉइंट से। जी।
तो ज़ाहिर है जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जीरो होगी, तो जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जीरो है तो मतलब वो आपस में इंटरेक्ट नहीं करेंगे।
ना होने के बराबर है।
तो जब इंटरेक्ट नहीं करेंगे तो potential energy वहाँ पे अराइज नहीं होगी।
ठीक है।
जिसका मतलब है, इसलिए तो जो रियल गैस के लिए इंटरनल एनर्जी का formula क्या होता है, sum of kinetic energy and potential energy for real gas.
कब potential.
तो ये किसके इक्वल होता है, इंटरनल एनर्जी के इक्वल होता है। और अगर मैं आपसे बोलूं आइडियल गैस की इंटरनल एनर्जी का formula क्या है, तो आप क्या बोलेंगे, सिंपल काइनेटिक एनर्जी, क्योंकि ये टर्म क्या हो जाती है वहां पर जीरो होती है।
इंटरनल एनर्जी। जीरो।
क्यों जीरो होती है?
जीरो।
क्योंकि क्योंकि वो आपस में इंटरेक्ट नहीं करते।
पोजीशन ही नहीं।
तो चार्जेस की दुनिया में potential energy किस वजह से अराइज होती है, इंटरेक्शन की वजह से, चार्जेस के आपस में इंटरेक्शन की वजह से। तो अब देखिए जो ना पोटेंशियल काइनेटिक एनर्जी का formula होता है ये डिपेंड करती है वेलोसिटी पे। तो अगर आपने किसी बॉडी को सर्कल में घुमाना है, अब देखिए यहाँ पर एग्जांपल ले लें, अगर आपने यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी तभी जीरो होगी जब उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो होगी।
वेलोसिटी पे।
तो देखिए यहाँ पर अगर उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाती है तो उसने क्या करना है, रुक जाना है ना। तो जैसे ही वो रुकेगी तो वो जो ग्रेविटेशनल फोर्स है जो उसको नीचे खींचना चाह रही है वो फिर क्या करेगी, क्योंकि उसकी वेलोसिटी रुक गई है, वो जीरो हो गई है, मतलब वो रुक गई तो उसको बॉडी क्या करेगी, वो नीचे खींच लेगी।
जी।
तो बॉडी फिर सर्कल में मूव नहीं करेगी बल्कि फॉल कर जाएगी। इसका मतलब है circular motion में ना ही हमारे पास काइनेटिक एनर्जी जीरो होती है और ना ही हमारे पास potential energy जीरो होती है। क्यों? क्योंकि ज़ाहिर जब हम circular motion करती हैं तो दो तरह की होती है, एक वर्टिकल होती है वर्टिकल circular motion, और दूसरी मोशन क्या होती है, हॉरिजॉन्टल circular motion. तो जब आप वर्टिकल वो मोशन करवाती हैं circular motion वर्टिकली, तो यानी कि इस तरह घुमाती हैं ऐसे, तो यहाँ पर हाइट भी इन्वॉल्व हो जाती है, तो ज़ाहिर potential energy तो फिर कभी भी जीरो नहीं होगी। और अगर यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाए तो फिर ज़ाहिर है उसका वो बॉडी क्या करेगी, फौरन नीचे गिर जाएगी, वो circular motion को कंटिन्यू नहीं कर पाएगी, लिहाजा काइनेटिक एनर्जी कभी भी जीरो नहीं होती।
नहीं करते।
लेकिन जब हम वर्टिकली ऊपर हम स्ट्रेट फेंकती हैं, यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाती है, मैक्सिमम हाइट पे जीरो हो जाती है, क्योंकि बॉडी वहां पर थोड़ी देर के लिए रुकती है। तो जब रुकती है तो उसकी वेलोसिटी जीरो होगी, तो जब वेलोसिटी जीरो हो तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी। तो देख लें एक circular motion की वजह से आगे बात से बात निकलती चली गई है।
जी।
वैसे ये वाला जो पॉइंट्स है ये तो बहुत सिंपल से हैं, तो लेकिन इसमें आगे डेप्थ में जाए तो वो सारा फिर आपके वो क्लियर हो जाता है। ट्रेजेक्ट्री क्या होता है? पाथ इसको हम कहते हैं। If the trajectory is in a plane, plane क्या होता है?
हाँ जी बिल्कुल।
Plane two dimension होता है या three Dimension होता है?
Plane x Y plane. हाँ, टू डायमेंशन।
टू डायमेंशन होता है। और रेक्टेंगुलर, हाँ जी टू डायमेंशन होता है।
टू डायमेंशन होता है।
और रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स की तादाद कितनी होती है मिनिमम?
वो भी टू डायमेंशन। टू डायमेंशनल ही होता है ना वो।
हाँ जी टू डायमेंशन होता है। Three dimension space होती है।
space जो होती है। हाँ जी, स्पेस होती है।
तो Plane में आप देखें ये हमारा एक्स और वाई है, ऐसे बोलते हैं ना,
हम्म।
और एक हम ये बोलते हैं थ्री डायमेंशन के लिए। तो थ्री डायमेंशन के लिए मैं इसको एक्स भी बोल सकता हूँ,
हाँ जी।
इसको मैं जी बोल सकता हूँ, इसको वाई बोल लूँ।
हाँ जी।
आप आपका मर्जी करे, आप इसको वाई बोल लो, इसको एक्स बोलो, इसको जी बोल लो। लेकिन यहाँ पर इसको मैं एक्स बोल सकता हूँ और इसको वाई बोल सकता हूँ।
किसको?
यहाँ पर ये हमारा, ये हमारा एक्स आ जाए और ये हमारा वाई आ जाए।
मुझे तो नजर ही नहीं आया।
नहीं नजर आ रहा?
आ गया, अब नजर आया।
पेंसिल यहाँ पे मूव कर रही है कि ये हमारा एक्स है, इसको वर्टिकली को हम एक्स बोल लें और, और हॉरिजॉन्टल को वाई बोल लें।
हम्म जी जी। हाँ जी हाँ जी।
क्या हम ऐसा कर सकते हैं?
बाय। ऐसा मेरे ख्याल में तो नहीं होता।
नहीं कर सकते। टू डायमेंशन में हमारे पास Plane क्या होती हैं? फिक्स होती हैं। हॉरिजॉन्टल हमारा हमेशा एक्स रहेगा और वर्टिकल हमेशा हमारा वाई रहेगा।
हाँ जी। एक्स और वर्टिकली बाय।
और थ्री डायमेंशन में हमारी मर्जी है, जो सा मर्जी हम यूज कर सकते हैं।
हम्म। हाँ, क्योंकि वो स्पेस में होते हैं फिर उस वजह से।
हाँ जी। A ball thrown at some angle with the horizontal describes a curvilinear trajectory या पैराबोलिक ट्रेजेक्टरी। जब भी आप बॉडी को किसी एंगल पे फेंकती हैं, यानी कि जीरो से बड़ा और 90 से कम एंगल पे, तब क्या वो परफॉर्म करता है? Projectile motion. और अब प्रोजेक्टाइल मोशन यानी इस तरह वो मूव करता है। अब प्रोजेक्टाइल आप देखिए, जब आपने बॉडी को जीरो से बड़ा और 90 से कम, जब आप जीरो से प्रोजेक्टाइल मोशन परफॉर्म करेगा हमेशा,
जब जीरो से ज्यादा, जीरो से ज्यादा और नाइन्टी से कम, तो वो करेगा। अच्छा।
तो जब आपने जीरो से बड़े एंगल पे फेंका और 90 से या 90 से कम एंगल पे, यानी कि आप जीरो से बड़ा एंगल कोई भी वन से लेकर नाइन्टी नाइन एटी नाइन तक अगर आप एटी नाइन पॉइंट नाइन तक फेंकोगे ना, वो जो मोशन परफॉर्म करेगा वो क्या होगी? प्रोजेक्टाइल मोशन होगी। तो प्रोजेक्टाइल मोशन में मैक्सिमम स्पीड कहाँ पर होती है और मिनिमम स्पीड कहाँ पर होती है?
मैक्सिमम स्पीड होती है जब वो ग्राउंड के साथ स्ट्राइक करता है, और मिनिमम होती है जब वो हाईएस्ट पोजीशन पे होता है।
और तो जीरो कहाँ पर होती है प्रोजेक्टाइल मोशन के केस में?
जीरो हॉरिजॉन्टली होती है।
नहीं, स्पीड, टोटल स्पीड पूछ रहा हूँ कि प्रोजेक्टाइल मोशन की स्पीड जीरो कहाँ पर होती है?
वो बताया तो है कि जब ग्राउंड के साथ स्ट्राइक करता है उस वक्त उसकी मैक्सिमम स्पीड होती है, मतलब वेलोसिटी ज्यादा होती है।
मैं जीरो पूछ रहा हूँ,
जीरो उस वक्त होती है जब वो मतलब हाईएस्ट पॉइंट पे होते हैं।
यानी कि हाईएस्ट पॉइंट पर प्रोजेक्टाइल की मोशन क्या होती है?
जीरो।
नहीं जीरो होती।
क्यों, वजह?
प्रोजेक्टाइल के पास कितनी वेलोसिटी है? दो,
डी एक्स और वाई की।
एक एक्स है और एक वाई है। ये जो प्रोजेक्टाइल है ये टू डायमेंशन परफॉर्म कर रहा है ना,
वाई। सही सही हो गया। हम्म,
तो ये तो उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है हमेशा, जो आपने शुरू में फेंकी है at the end point of projection से लेकर पॉइंट ऑफ हिटिंग तक ये we x ने चेंज नहीं होना, ऐसे ही है ना।
ji. हम्म, जी।
लेकिन ये चेंज होती है, तो ये हाईएस्ट पॉइंट पे क्या हो जाती है? जीरो होती है। लेकिन जो we x है ये जीरो नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि बॉडी फॉरवर्ड मोशन तो परफॉर्म कर रही है ना, और बॉडी की जितनी शुरू में होती है वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल उतनी ही लास्ट पे भी होती है।
जी।
तो जब आप रिजल्टेंट निकालेंगे तो रिजल्टेंट में ये फैक्टर जीरो हो जाएगा, लेकिन ये जीरो नहीं होगा। तो it means आप कह सकते हैं कि हाईएस्ट पॉइंट पे हमारा जो प्रोजेक्टाइल के मोशन वो किसके इक्वल होती है?
नहीं होगा।
We x के। और पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन और पॉइंट ऑफ हिटिंग, इसमें उसकी वेलोसिटी किसके इक्वल होती है? We x. यहाँ पर उसकी वेलोसिटी क्या होती है? मैक्सिमम होती है। तो आप ये कह सकते हैं कि प्रोजेक्टाइल की वेलोसिटी हाईएस्ट पॉइंट पर मिनिमम होती है, लेकिन जीरो कहीं पर भी नहीं होती, ठीक है।
नहीं
तो next point, if the path is not in a plane and requires a region of space, इसको हम क्या बोलते हैं? थ्री डायमेंशनल मोशन बोलते हैं।
नहीं।
इसके मैं एग्जांपल क्या है, an insect flying randomly in a room is an example of three dimensional motion. फिर होता है reference frame. The motion of a body can only be observed if it changes its position with respect to some other body. Einstein के मुताबिक जो मोशन होती है वो क्या होती है? रिलेटिव होती है। एक ही वक्त में आप एक रेस्ट में भी हो सकती हैं और मोशन में भी हो सकते हैं, ऐसा पॉसिबल है ना?
हाँ जी है। जैसे कि हमारी
तो यही इसलिए फिर हम क्या यूज करते हैं, रेफरेंस फ्रेम को यूज करते हैं।
रेफरेंस पॉइंट
रेफरेंस फ्रेम वो जगह जहां पर आप बैठ कर क्या करते हैं, मोशन को ऑब्जर्व करते हैं। अगर आप गाड़ी में बैठ के मोशन को ऑब्जर्व करते हैं तो आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होगा, गाड़ी।
ऑब्जर्व करते हैं।
अगर आप रूम में बैठ के मोशन को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होगा, रूम आपका होगा। तो यानी कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस वो जगह होती है जहां पर आप बैठ के मोशन को ऑब्जर्व करते हैं। Therefore, for a motion to be observed, there must be a body which is changing its motion with respect to other body and a person who is observing motion. दो चीजें होती हैं, एक बॉडी जो अपनी पोजीशन चेंज कर रही है और दूसरा पर्सन जिसने उसको ऑब्जर्व करना है। तो जो ऑब्जर्विंग पर्सन होगा उसको हम बोलते हैं ऑब्जर्वर, और जो जगह होती है उसको बोलते हैं frame of reference.
ऑब्जर्व किया। Reference.
The observer for the purpose of investigation must have its own clock to measure the time and a point in the space attached with another body as origin. तो ये ज़ाहिर उसकी ये डेफिनेशन है, तो सिंपल वर्डिंग में हम यही बता सकते हैं कि जहाँ पर बैठ के आप मोशन को ऑब्जर्व करते हैं तो वो हमारे क्या होती है, फ्रेम ऑफ रेफरेंस। आगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। Distance is called the total length of the path, it is equal to और ग्रेटर देन डिस्प्लेसमेंट। तो इस चीज़ का आपको समझ आया कि ये इक्वल हो भी हो सकता है डिस्प्लेसमेंट के और ग्रेटर हमेशा होता है। इस चीज़ का आपको आइडिया है
हाँ जी, मैंने पढ़े थे रूल इसके
कि
कि डिस्टेंस जो है कभी भी लेस नहीं होगा डिस्प्लेसमेंट से, वो ग्रेटर ही होता है।
ये हमारा डिस्टेंस है, ये हमारा डिस्टेंस है और ये हमारा डिस्प्लेसमेंट है।
हाँ जी।
straight line हमारा डिस्प्लेसमेंट होता है, लेकिन ये हमारा डिस्टेंस भी हो सकता है। तो ये स्टेट में जब हमारा पाथ स्ट्रेट होता है तब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट आपस में क्या होती हैं, इक्वल होते हैं।
इक्वल।
ये वो बात आ गई कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट इक्वल हो सकती हैं। कब इक्वल होती हैं? जब स्ट्रेट पाथ हो, लेकिन ग्रेटर देन लेस देन कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि अब देखें ना, ये अगर हम वापस आ गए हैं, हाँ जी, ये हमने यहाँ से चला थे और चल के वापस अब जगह पर आ गए हैं, तो इसका डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाए, लेकिन डिस्टेंस वो तो टू पाई are होगा, डिस्टेंस टू पाई are होगा।
जब वो सेपरेट ग्रेटर वो टोटल लेंथ। हाँ जी। और ये हम्म जीरो हो जाएगा क्योंकि क्लोज पाथ है। हम्म
तो यानी कि कोई भी ऐसा केस नहीं है जिसमें डिस्टेंस कम हो और डिस्प्लेसमेंट ज़्यादा हो जाए।
डिस्प्लेसमेंट
तो डिस्प्लेस हमारा क्या होता था, shortest distance from the initial position to the final position.
final
The shortest distance is always a straight line, ये कभी भी कर्व पाथ नहीं हो सकता।
नहीं होगा।
In linear motion distance and displacement are always equal. तो ये एमसीक्यू वगैरह में आपसे पूछ सकती हैं।
दोबारा से बात करें, रुके रुके नीचे करें थोड़ा सा इसे, स्लाइड नीचे करें। ये जो बता रहे थे अभी आप, आपने बताया कि शॉर्टेस्ट जो डिस्टेंस है, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस तो हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट को है।
हाँ जी,
तो वो बोल रहे हैं कि straight line में, फिर आपने ये भी बोल दिया कि वो डिस्प्लेसमेंट हमेशा straight line में होगा।
हाँ जी,
सही।
यानी कि ये आप नहीं ना कह सकते कि अगर आप बोलो ये कर्व पाथ है तो आप बोलो ये हमारा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है तो ये हमारा डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, नहीं, क्योंकि उसने लफ्ज कंडीशन दी है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमेशा क्या होती है, straight line होती है, कर्व पाथ कभी भी नहीं हो सकती।
कर्व जी। लाइन।
ये एक पॉइंट है।
ठीक हो गया।
इसी तरह जिस तरह डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट आपस में इक्वल हो सकती हैं, उसी तरह हमारी एवरेज स्पीड, एवरेज डिस्प्लेसमेंट और अच्छा ये दो और है, average speed, average acceleration and average acceleration and displacement are for longer time intervals, whereas instantaneous velocity, speed are for very very short time interval.
और एवरेज।
इतना शॉर्ट टाइम इंटरवल के टाइम अप्रोचेस जीरो को करे, ठीक है।
ऊपर वाला पॉइंट मिस किया आपने, linear motion वाला, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट वो बोल रहे हैं इक्वल होगा, linear motion कैसी होगी, मतलब straight line वाली।
straight line motion, लीनियर का मतलब क्या होता है, स्ट्रेट मान, straight line motion.
Straight line. सही हो गया।
तो एवरेज स्पीड हमारी, एवरेज स्पीड में हम क्या कहते हैं, लॉन्गर टाइम लेते हैं, और इंस्टेंटेनियस के लिए हम क्या लेते हैं, delta t approaches to zero.
अब इसमें जी। short जीरो।
तो यहाँ से आपसे वो काउंटर क्वेश्चन कर सकते हैं कि क्या ये जीरो हो सकता है? जीरो नहीं होगा, जीरो को अप्रोच करेगा। इतना कम टाइम इंटरवल है कि हम इसको वो मतलब जीरो को अप्रोच कर रहा है, जीरो टाइम नहीं है।
अप्रोच करेंगे।
तो ये आपसे काउंटर क्वेश्चन हो सकता है।
मतलब इस लाइन में हमारे पास मेजर बात आपने जो बताई है ये बताई है कि जो एवरेज होगी वो लॉन्ग टाइम के लिए होती है और इंस्टेंटेनियस जो होती है, जो वेलोसिटी है एक्सेलरेशन है, वो शॉर्ट टाइम होती है।
हाँ जी, इतना शॉर्ट कि वो जीरो को अप्रोच कर रहा है, लेकिन जीरो नहीं हो सकता।
अप्रोच करता है, जीरो खुद नहीं होता। ठीक हो गया।
तो ज़ाहिर अगर आप गाड़ी चला रही है, मैं आपसे पूछता हूँ आप किस आप किस स्पीड से जा रही हैं, तो उस पर्टिकुलर मोमेंट में आप जो, जो मुझे स्पीड बताएंगे वो आपकी क्या होगी, इंस्टेंटेनियस स्पीड होगी। अगर आप वेलोसिटी बताती है तो वो क्या होगी, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी।
हाँ जी।
तो आपने बताना है मेरी मैं पचास मीटर पर सेकंड वेलोसिटी से जा रही हूँ, तो उसमें टाइम कितना होगा, अप्रोचेस टू जीरो ही होगा ना।
जी।
एवरेज स्पीड इज ऑलवेज वही डिस्प्लेसमेंट वाला कि जिस तरह डिस्टेंस क्या होता है डिस्प्लेसमेंट के इक्वल या ग्रेटर देन होता है, इसी तरह जो एवरेज स्पीड है वो वेलोसिटी के इक्वल भी हो सकती है या ग्रेटर हो सकती है। तो स्पीड वेलोसिटी से, हाँ जी, एवरेज जो स्पीड है वो एवरेज वेलोसिटी से कभी भी छोटी नहीं हो सकती।
वो भी एवरेज वेलोसिटी। नहीं होगी।
इन फिजिक्स द वर्ड यूनिफॉर्म, अच्छा कांस्टेंट वेलोसिटी और यूनिफॉर्म वेलोसिटी में क्या फर्क है?
कांस्टेंट वेलोसिटी वो होती है कि जिसमें हमारे पास कोई चीज हम कर देते हैं कि हाँ भाई ये जीरो है, वो उसे बोलते हैं कांस्टेंट। और जब बोलते हैं ना यूनिफॉर्म, हाँ यूनिफॉर्म है मेरे ख्याल में।
यूनिफॉर्म और कांस्टेंट वेलोसिटी में क्या फर्क है?
होते सेम है, लेकिन यूनिफॉर्म में ये होता है कि वो बॉडी मूव कर रही होती है, लेकिन उसकी जो मोशन होती है वो कांस्टेंट होती है। और कांस्टेंट में हम ये सपोज करते हैं कि वो रेस्ट में है और वो रेस्ट में ही रहती है।
अगर वो रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगी तो उसकी मोशन तो होगी नहीं।
हाँ होगी नहीं तो वो जीरो होगा ना, कांस्टेंट रहेगी। लेकिन यूनिफॉर्म में मोशन वो लाजमी करती है, लेकिन एक मुतवातिर टाइम के साथ, स्पीड के साथ।
यानी वो तो फिर रेस्ट पे ना हुआ, फिर आप उसको कैसे बोल सकते हैं कि कांस्टेंट मोशन कांस्टेंट स्पीड? मैं कांस्टेंट स्पीड और यूनिफॉर्म स्पीड का पूछ रहा हूँ।
मैंने यूनिफॉर्म का बोला, तो मैं यूनिफॉर्म का ही बता रही हूँ।
लफ्ज सुने ना question, constant speed and uniform speed. अगर आप कह रहे हैं कांस्टेंट का मतलब है कि वो, वो अगर वो रेस्ट पे है, वहां पर स्पीड का जिक्र कहाँ पे फिर आ गया?
हाँ ये भी ठीक है।
वो तो फिर रेस्ट में, हमने तो स्पीड की बात करा, मतलब वो मूव कर रही है तभी तो उसके पास स्पीड है।
हम्म।
फिजिक्स में यूनिफॉर्म का वर्ड और कांस्टेंट का वर्ड क्या होती हैं? सेम होते हैं।
लेकिन मैंने इसका देखा है, कई जगह पे डिफरेंट बताया इन चीजों का।
गूगल पे करें ना आप, लिखें difference between uniform speed and constant speed, सारों ने गलत लिखा हुआ है। क्योंकि गूगल पे हमें, गूगल पे क्या होता है कि अब साइट्स होती हैं तो वो कहते हैं कि आप इसका आंसर दे दो, तो वो मैं भी आंसर दे सकता हूँ, आप भी आंसर दे सकती हैं, तो इसलिए वो जहाँ पर बंदे खुद आंसर देती है ना, तो वो फिर वाज़ेह है, वो उसका सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है।
वही तो बात है मैंने।
एक होता है अथेंटिक वेबसाइट, तो वो फिर ज़ाहिर है उसने वो मैक्सिमम वो करते हैं वो सही आंसर देती हैं, ठीक है। अथेंटिक वो बहुत सारी वेबसाइट्स भी गलत आंसर देती हैं। तो फिजिक्स में यूनिफॉर्म स्पीड कह ले या कांस्टेंट स्पीड कह ले, इंग्लिश में तो इनका मीनिंग डिफरेंट है, ठीक है। फिजिक्स में इनका मीनिंग क्या है? सेम है। क्योंकि अगर मैं बोलूँ यूनिफॉर्म स्पीड तब भी वही मतलब है कि इक्वल डिस्प्लेसमेंट कवर होना चाहिए in equal interval of time.
सेम है।
अगर मैं बोलूँ कांस्टेंट वेलोसिटी है तो वही मतलब है कांस्टेंट वेलोसिटी का। अगर मैं बोलूँ ना कि पाँच मीटर पर सेकंड कि यहाँ से आप चले हो और यहाँ तक आप गए हो, तो यहाँ से लेके यहाँ तक आपकी सारी जो वेलोसिटी है थ्रू आउट द जर्नी वो हमेशा क्या रही है? पाँच मीटर पर सेकंड ही रही है, ना चार हुई है ना छः हुई है। तो इसको क्या बोलेंगे? यूनिफॉर्म स्पीड या कांस्टेंट स्पीड, ठीक है।
जी।
Gravitation motion is an example of uniform acceleration, ये आपको पता ही है।
ग्रेविटेशन मोशन कैसे उसकी है एग्जांपल कांस्टेंट की?
यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की एग्जांपल है ना, क्योंकि ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन के अंडर फॉल करती है,
यूनिफॉर्म कैसे?
ग्रेविटी के जरिए से फॉल करती है ना।
अच्छा।
तो ग्रेविटी की जब ग्रेविटेशन फोर्स होती है तो तब क्या प्रोड्यूस होगा? ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। तो ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन क्या होता है?
जी।
कांस्टेंट होता है। अभी तीन मिनट रह गया तो ये मैं आपको कल, मुझे आप याद भी करा दीजिएगा, आपको मैं ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन का ना अच्छा फिजिकल मीनिंग आपको बताऊंगा मजे वाला।
ठीक हो गया।
When object is moving upward, ये अप्रोक्सीमेशन है एमसीक्यू के लिए कि वेलोसिटी हमेशा हमारी क्या होती है, जब हम ऊपर करते हैं वेलोसिटी पॉजिटिव होती है, ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन नेगेटिव होती है और डिस्प्लेसमेंट हमारा पॉजिटिव होता है।
हम्म, पॉजिटिव पॉजिटिव वेलोसिटी। हम्म।
तो आइए इसको आपने याद करना है।
पॉजिटिव होता है। जब नीचे की तरफ आते हैं तो वेलोसिटी। हम्म।
एक्सेलरेशन को याद रख लेना कि जब ऊपर जाता है तो एक्सेलरेशन नेगेटिव होता है, जब एक्सेलरेशन नेगेटिव होगा तो वेलोसिटी पॉजिटिव होगी और डिस्प्लेसमेंट भी पॉजिटिव होगा।
एक सौ पचास होता है। वेलोसिटी पॉजिटिव होगी और डिस्प्लेसमेंट भी पॉजिटिव।
वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट का सेम होगा।
हाँ जी।
और जब नीचे आ रही है तो एक्सेलरेशन हमारा क्या होता है, पॉजिटिव, तब हमारा जो वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, नेगेटिव होता है।
हाँ जी। वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट नहीं।
ये जस्ट फॉर न्यूमेरिकल पर्पसेस को सॉल्व करने के लिए हमने इसको अप्रोक्सीमेशन को लिया है। डिस्प्लेसमेंट कैन बी नेगेटिव, हो सकता है ना नेगेटिव,
हम्म। हाँ जी, हो सकता है।
ये मतलब है यहाँ पर मैं बैठा हूँ, ये, ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये हमारा वाई नेगेटिव एक्स एक्सिस है।
लेकिन
तो अगर मैं इस डायरेक्शन में चलता हूँ तो मेरा डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, नेगेटिव होगा।
नेगेटिव।
अगर इस डायरेक्शन में चलता हूँ मेरा डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, पॉजिटिव। लेकिन डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, क्योंकि लेंथ कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता।
पॉजिटिव। नहीं।
मैं आप ये नहीं कह सकता कि जी मैंने माइनस पाँच मीटर फासला तय किया, तो ये फिजिकली पॉसिबल ही नहीं है।
जी,
अब जो नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या है, दो चीज़ें हैं, एक मैग्नीट्यूड होती है और दूसरी क्या होती है, डायरेक्शन। तो हम डायरेक्शन को रिवर्स लेते हैं, लेकिन वहां पर भी जो मैग्नीट्यूड क्या होती है, से पॉजिटिव होती है।
हम्म,
ये पॉइंट क्लियर है ना,
मतलब उसका जब मैग्नीट्यूड लेते हैं डिस्प्लेसमेंट लेते हैं तो वो तो पॉजिटिव ही आएगा।
क्योंकि डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटी है ना, तो वेक्टर के पास दो चीज़ें, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन।
हाँ जी, हाँ जी। वो तो
तो मैग्नीट्यूड कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती, डायरेक्शन उसकी नेगेटिव हो सकती है।
नहीं हो सकता।
तो जब आप बोलती है ना नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट, उसका मतलब आपने ये नहीं लेना कि जी नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट में हमने कोई माइनस पाँच मीटर का फासला तय कर लिया, नहीं, वहां पर भी हम कितना फासला तय करते हैं, प्लस पाँच मीटर, लेकिन डायरेक्शन का वो हम नेगेटिव साइन को हम यूज करते हैं।
हाँ जी। जी।
तो इसकी जो असाइनमेंट वो वो आपको मैं सुबह प्रोवाइड कर दूंगा।
इसके भी और पीछे वाले जो मेजरमेंट वाला उसकी भी कोई एमसीक्यूज नहीं भेजे आपने?
हाँ मुझे याद नहीं, आपने नहीं करवाया। चले ना,
हाँ वो भी आज मतलब अब भेज दें, मैं कर लूंगी। और वो दूसरे जो है वो भी भेज दें अभी इसी चैप्टर।
नहीं सुबह मैं भेज दूंगा, अभी तो लेट हो गया। सुबह मैं ना, सुबह मुझे ना रिमाइंडर दे दीजिएगा, आपको एमसीक्यू भी दे दूंगा और इसके असाइनमेंट भी दे दूंगा।
हम्म। अच्छा, मैंने वो कर, असाइनमेंट मैंने कर दी है हल, वो चेक कर लें आप।
अच्छा वो मैं कह ले तो इसकी अब मेरे पास दो टास्क हैं, इसके असाइनमेंट और एमसीक्यूज, और उसकी असाइनमेंट और उसकी एमसीक्यूज।
हाँ जी, हाँ जी। उसके एमसीक्यूज अगर उसकी भी असाइनमेंट है तो वो भी दे दें, कोई मसला नहीं है।
वो दे दिया ना,
हाँ जी, वो दे दिए, सही है।
इसके असाइनमेंट और एमसीक्यू रहते हैं और इसके जस्ट एमसीक्यूज रहते हैं।
हाँ जी।
चलें ठीक हो गया।